जिंदगी की राह में कहीं खो गया है इंसान, मंजिल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान। हौसलों को कर बुलंद, पूरे होंगे अरमान। ऊंचे हों विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान। राजयोग के राज को जान, Zindgi Bane Aasaan, Zindgi Bane Aasaan, Zindgi Bane Aasaan.
नमस्कार, Omshanti. आपका हमारे शो Zindgi Bane Aasaan में स्वागत है। दर्शकों, हमने बहुत चर्चा करी कुछ पर्सनालिटीज़ के ऊपर, जैसे type A, type B, type C, type D. अगर आप देखेंगे तो इसमें हमने काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें डिस्कस करी जो कि आपको काफ़ी हेल्प कर सकती हैं अपनी खुद की पर्सनालिटी जानने के लिए। आइए इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं और डीपली कि जो हम ये पर्सनालिटी ए और पर्सनालिटी बी की बात करते हैं होती क्या है, और अगर इससे हमें कोई इश्यूज हो रहे हैं, कोई प्रॉब्लम्स हो रही हैं, तो हम उससे डील कैसे कर सकते हैं। तो हमारे साथ डिस्कशन के लिए हैं Dr.Girish Patel. A very warm welcome to you sir.
Om Shanti.
Om Shanti. तो सर, हमने जैसे बात करी कि अलग-अलग तरीके के व्यक्ति अलग-अलग पर्सनालिटीज़ में हम उन्हें कैटेगराइज कर सकते हैं, टाइप ए और टाइप बी।
हम्म।
अभी हम लेते हैं टाइप ए और टाइप बी के बारे में अगर बात करते हैं, तो आखिरकार ये अगर हम सम अप करना चाहें in continuation to our last discussion, तो, अ, इसे हम कैसे सम अप कर सकते हैं कि यही टाइप ए है?
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। hmm, hmm, hmm.
कुछ ऐसे ट्रेट्स होते हैं जिसे हम जज कर सकते हैं कि ये, अ, टाइप ए है और ये टाइप बी पर्सनालिटी है।
हम्म, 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 जैसे ना अगर कैरेक्टरिस्टिक्स हमने चर्चा की भी है कि वो हाईली एम्बिशियस है, है ना, वो कॉम्पिटिटिव है, वो इम्पेशेंट है, और ये प्रोसेस में एग्रेसिव भी हो जाते हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट है उनको टाइम अर्जेंसी होती है, और मल्टीटास्किंग भी कह सकते हैं।
अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
इसकी वजह से उनमें मल्टीटास्किंग होता है।
हम्म, हम्म।
और ऐसा देखो तो टाइप बी को एग्जैक्टली अपोजिट कहा कि भाई वो इजी गोइंग है, वो जैसे आया वैसा चलेगा, वो बहुत बड़े गोल सेट नहीं करते हैं, हम्म, वो रिलैक्स होते हैं, है ना, टाइम अर्जेंसी बिल्कुल नहीं है उनको, तो भले उसमें अच्छा भी है बुरा भी है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। तो अगर हम बात करें कि जैसे अगर हमने कहा कि ये व्यक्ति का टाइप ए पर्सनालिटी है और ये व्यक्ति का टाइप बी पर्सनालिटी है, तो इनके ड्रॉबैक्स क्या हैं?
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
कि, अ, ए का कुछ ऐसा भी है कि नेगेटिवली, अ, वो इम्पैक्ट करता है?
हम्म, हम्म, नहीं, ऐसे तो देखो भी एक ही जा- अगर डिजीज पॉइंट ऑफ व्यू कि वो शायद हाई अचीवर्स हो सकते हैं, है ना, हाँ, परंतु एक तो उनको गुस्सा ज्यादा आता है, है ना, वो मतलब बिहेवियर से भी इम्पेशेंट लगेंगे, उनके चेहरे पे भी शांति नहीं होगी, है ना।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म।
फिर उनको माइग्रेन होने की संभावना बढ़ सकती है, है ना।
हम्म, हम्म।
उनको हाई ब्लड प्रेशर होता है, उनको एसिडिटी हो सकती है, है ना।
हम्म। अच्छा।
हार्ट का इश्यू भी थोड़ा, मतलब ऐसा नहीं कहेंगे कि वही रीजन है, परंतु हार्ट के इश्यूज उनको ज्यादा हो सकते हैं, ना, जिनको टाइप ए पर्सनालिटी हो।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म।
अभी टाइप बी का जीवन में हासिल नहीं करेंगे, इसलिए मैंने कहा भी था कि ऐसे तो टाइप ए अच्छी है।
अच्छा। हम्म।
और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है टाइप बी के साथ कि वो है ना प्रोक्रस्टिनेट करेंगे, काम नहीं करेंगे, वो डिसऑर्गेनाइज्ड भी होंगे।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
आप उनके घर में जाओ तो कुछ चीज मांगो, कहाँ भी उसको ढूंढने में दो घंटे लग सकते हैं। वो टाइप ए वाला एक सेकंड में आपको निकाल करके देगा, वो अच्छा भी एक प्रकार से, है ना।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो दोनों के ड्रॉबैक्स है।
हम्म।
टाइप बी में सिर्फ बस एडवांटेज उतना छोटा सा है कि उनको इतना टेंशन नहीं होगा, स्ट्रेस नहीं होगा, वो इतना गुस्सा नहीं करेंगे, परंतु है ना उसकी प्राइस बहुत बड़ी है कि आप जीवन में कुछ भी हासिल नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो इसलिए टाइप बी और टाइप ए के बीच में हमें आना चाहिए, जो बीच का रास्ता है वो सबसे अच्छा है।
हम्म, हम्म, हम्म। तो अगर हम देखें कि हमारे साथ जैसे कोई डील कर रहे हैं, जैसे सपोज हम अपने बॉस का एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो हमें लगता है कि हमारा जो बॉस है वो टाइप ए पर्सनालिटी है और अ, हो सकता है कि बहुत अग्रेसिव हैं, ज़्यादा जल्दी गुस्सा कर देते हैं या बहुत जल्दी रिएक्शन दे देते हैं, तो उनके साथ डील कैसे किया जाए?
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। जी हाँ, बहुत अच्छा प्रश्न है कि उनके साथ हम डील कैसे करें। कोई ये कहेगा कि उनको हमें चेंज करना है, पहले तो मान लो कि हम उनको चेंज नहीं कर सकते, उनमें चेंज तभी आएगा जब वो खुद एहसास करेंगे, उनको रियलाइज होगा, फिर हम कुछ स्टेप सजेस्ट कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
परंतु ये जो बात है कि हम उनसे डील कैसे करें, तो डील करने में मैं ये कहूँगा आपको कि उसमें फायदा भी है।
हम्म। हम्म।
ऑल्दो उस पर प्रेशर आता है, मैंने ऐसे बॉसेस के साथ काम किया है, उस पर प्रेशर आता है आपके ऊपर, परंतु आप बहुत कुछ हासिल कर लेते हैं, क्योंकि उनको परफेक्ट चाहिए तो आप भी परफेक्ट करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो मैं ये कहूँगा कि उसके एडवांटेज को देखो।
हम्म।
मैं तो यहाँ तक भी कहता हूँ कि भी स्ट्रेस भी सिर्फ बुरी नहीं है, भले स्ट्रेस बुरी है, लेकिन स्ट्रेस जो मैसेज देती है उसको आप सही रूप से लो और यूज करो।
हम्म।
जैसे फॉर एग्जांपल यही बात कि टाइप ए पर्सनालिटी वाला बॉस है तो आपको सदैव है ना वो क्या बोलेंगे, आपको भगाने के मोड में रखेगा और उसके कारण हो सकता है आपकी हार्ट बीट बढ़ जाए, है ना, सांस ज्यादा चलने लगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सोचने का कि ये तो एनर्जी के लिए है
हम्म।
कि इससे मेरा एनर्जी लेवल बढ़ेगा और मेरा एनर्जी लेवल बढ़ेगा तो मैं ज्यादा हासिल कर लूंगा।
हम्म। हम्म।
भले कंटिन्यूअस पॉसिबल नहीं है, नहीं नहीं तो फिर एग्जॉर्शन आएगा, परंतु कुछ समय इसमें फायदा भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस पॉइंट ऑफ व्यू हम उस बात को लें।
हम्म।
और दूसरा क्या करना चाहिए कि ऐसे टाइप ए वाले बॉसेस है तो आप पहले से होमवर्क करके आओ, हम्म, आप थोड़े अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाओ।
हम्म। हम्म।
फॉर एग्जाम्पल उन्होंने आपको कहीं मीटिंग में बुलाया कि भाई 4 बजे आना, तो आप तो प्लान ये करो कि मुझे सपोज 3:30 टू क्वार्टर टू फोर के बीच में पहुंच जाना है, तो फिर आप थोड़ा लेट भी हो तो 4 से पहले तो पहुंच ही गए, देन फिर आप रिलैक्स है।
हम्म, हम्म, हम्म। पहुंचना ही है। हम्म। पहुंचना ही है। हम्म।
वो लेट हो गए तो दिक्कत होगी, है ना।
प्रॉब्लम हो जाएगी। हम्म।
तो पहले से अगर कोई प्लानिंग करे ठीक से तो टाइप ए पर्सनालिटी वाला बॉस हो तो वो अच्छा ही है, वो बुरा नहीं है कहीं।
हम्म। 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 और अगर, अ, हम जैसे फिजिकल इश्यूज के बारे में देखें कि अगर मेरी टाइप ए पर्सनालिटी है या टाइप बी, तो कुछ हमारे को फिजिकल प्रॉब्लम्स भी हो जाती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
जैसे आपने बताया हार्ट बीट तेज़ होना अगर मैं टाइप ए हूँ, क्योंकि अग्रेशन लेवल, हाँ, तो इसमें अगर, अ, ये जो हमारी फिजिकल इश्यूज हैं इनसे हम कैसे डील कर सकते हैं, इन्हें अवॉइड कैसे कर सकते हैं?
हम्म, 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 हम्म। बीपी ना, ब्लड प्रेशर बढ़ना, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो अगर मैं इसे सम अप करूँ, suppose I am a type A personality, I get very impatient very easily, या मेरे को बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, या बहुत जल्दी अग्रेशन में आ जाती हूँ, स्ट्रेस जल्दी ले लेती हूँ, तो इस चीज़ को हम कंट्रोल कैसे करें ताकि हम अचीवर भी बने रहें, हम, अ, थिंकिंग, अ, भी अपनी चालू रखें, लेकिन हम साथ-साथ इम्पेशेंट भी ना हों।
hmm, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। ओ, हाँ, हाँ। तो पहले भी हमने, मैंने कहीं इसकी चर्चा की, मैं फिर से बोलता हूँ, जो मैं कहता हूँ कि बे डॉक्टर अली टेक्निक।
हम्म। अच्छा।
हम्म, ए का मतलब है एक्सेप्ट, एल का अर्थ है लिसन और आई का अर्थ है इंट्रोस्पेक्ट।
हम्म। हम्म।
तो पहले तो व्यक्ति को एक्सेप्ट करना चाहिए कि मेरी टाइप ए पर्सनालिटी है।
हम्म, हम्म। हम्म।
जब आप एक्सेप्ट करते हैं ना तो ही आधी समस्या समाप्त हो जाती है कि अब मुझे अब इसको चेंज करना है।
हम्म, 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 हम्म। हम्म।
फिर है कि लिसन, सुनो कि अंदर में कुछ मैसेज आ रहे हैं, जल्दी कर जल्दी कर, टाइम कम है, टाइम कम है, है ना।
हम्म। हम्म।
तब आप भी अपने आप को कुछ बोल सकते हैं कि भी कोई इतनी जल्दबाजी की जरूरत नहीं है। जैसे पहले मैंने आपको बताया कि चलो दूसरा एक एग्जाम्पल लेते हैं कि आपको कोई प्रोजेक्ट को पूरा करना है, हम्म, आपको कुछ असाइन किया गया कि 10 दिन में आपको ये पूरा करके देना है, आप आज ही शुरू कर दो तो आप 9 दिन में ही पूरा हो जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
ये प्रॉब्लम कब आता है कि आप 7वें दिन ही शुरू करते हैं और फिर वो 9वें दिन आपको बहुत भगादौड़ी हो जाती है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार से अगर टाइप ए वाले पहले से ही काम करना शुरू करें तो उनको दिक्कत नहीं होगी।
दिक्कत नहीं आती। हम्म।
और थोड़ा है ना वो डिटैच होकर के जो कहा लिसन, कि आपको जो थॉट्स आ रहे हैं ना उसको ही सुनो कि अंदर में क्या थॉट्स आ रहे हैं, बॉडी कैसे रिएक्ट हो रही है उसको भी सुनो।
हम्म। हम्म।
फॉर एग्जाम्पल कि किसको सर दर्द शुरू हो तभी वो सुनेगा ना तो डिटैच होने लगेगा कि भाई ये मुझे कुछ नेगेटिव प्रभाव हो रहा है, अभी आवश्यकता है कि मैं थोड़ा एक विटनेस हो जाऊं, थोड़ा सा मैं डिटैच हो जाऊं, तो उसको वहां पर फायदा होगा।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो लिसन करना हर बात को।
और फिर है इंट्रोस्पेक्ट, कि अंदर में जांच करो कि क्यों मेरे में ऐसा हुआ है ना, कि क्या नहीं, नहीं, क्योंकि कई बार ये भी पॉसिबल है कि जिनको इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है ना, वो कवर अप करने के लिए ऐसा करते हैं।
हम्म। हम्म। ऐसी दिक्कत क्यों आ रही है? हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
एक्चुअली वो अपने आप को कहीं तो इंफीरियर फील करते हैं, लेकिन अब ये बताना नहीं चाहते, तो वो अपोजिट कुछ करते हैं कि मैं जल्दी जल्दी करूं, जोर से बोलूं, ऐसा करूं तब होगा है ना।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म।
और एक बात ये भी समझनी चाहिए टाइप ए वालों को कि भी मेरी टाइप ए पर्सनालिटी है, लेकिन मेरे जो कलीग्स है, सबॉर्डिनेट्स है, उनकी नहीं है, तो उनको मुझे कोई और तरीके से मोटिवेट करना पड़ेगा।
हम्म।
सिर्फ चिल्लाने से काम नहीं होगा, है ना।
एक्सेप्टेंस। हाँ।
ये लोग, इनका जो वीकनेस है कि वो जल्दी गुस्से में आ जाते हैं, हम्म, तो उससे काम नहीं होगा।
हम्म। हम्म। तो मुझे लगता है कि एक्सेप्टेंस ऑफ द सेल्फ कि मेरा टाइप ए है और acceptance of the other person also कि वो मेरे जैसा नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म। नहीं है, हाँ, और उनसे मुझे वो कार्य करवाना जरूर है।
हम्म।
हम्म।
और हो सकता है कि अलग-अलग तरीके हों कार्य करने के, लेकिन रिजल्ट अच्छा, हमें उससे, उससे फर्क पड़ना चाहिए कि रिजल्ट अच्छा आ रहा है, रादर देन कि द वे ऑफ डूइंग।
हम्म, हम्म, हम्म। अब हमको देना है। करेक्ट, हाँ।
हो सकता है कि उसकी अपनी स्पीड है करने की, लेकिन हमें रिजल्ट, अ, से ज़्यादा होना चाहिए।
हाँ, हम्म, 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 हम्म। लाना है। या तो ये भी सोचना है कि भाई मेरे में तो है ना, मेरी जो पर्सनालिटी है उससे ऑलवेज मैं तो मोड में हूँ, परंतु दूसरे लोग वो मोड में नहीं है, तो मुझे उनको इंस्पायर करना पड़ेगा।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। मोड में नहीं होते, एग्जैक्टली, हाँ जी। हम्म।
मैं तो कुछ ऐसी बात उनको कहूँ और कोई रीति से, और उस, उस चीज को है ना मैं इंस्पायर करूँ।
हम्म। हम्म।
ये कई बार हम गलती कर जाते हैं। और एक सिंपल सी बात
हम्म, हम्म, हम्म।
कि वह चीज कह दो तो व्यक्ति में बहुत बड़ी एनर्जी आ सकती है।
हम्म। हम्म।
जैसे अभी का आज का ही मैं बताता हूँ, ये शुरू करने से पहले मुझे डेंटिस्ट के पास जाना था।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
हम्म, तो वहां पर हमारे एक भाई है यहाँ के, कृष्णा भाई, वो भी वहां थे डेंटिस्ट के पास, है ना। और कई, कई साल हो गए, उन्होंने मेरी एक इमोशनल इंटेलिजेंस पर सारी पीपीटी बनाई थी।
हम्म।
हम्म, तो भी मैं भी था, उनका भी हुआ जाने, तो मैं बोला, कृष्णा भाई कैसे है? उनको बोला आपको याद है आपने मेरी पीपीटी बनाई थी, अभी भी हम उसको यूज कर रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
This is a small thing.
हम्म।
बोले मुझे पता नहीं उनका रिएक्शन, लेकिन व्यक्ति को बहुत अच्छा लग सकता है।
हम्म।
अभी दोबारा भी मैं जाऊं तो फटाफट बनाएगा उसको कि भी इनको ये याद है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे बहुत सारी चीजें होती है ना कि वो हमको बोलनी चाहिए, कुछ तो इंक्वायरी भी करनी चाहिए आज जैसे जब टीम वर्क होता है तो वहां आपको पता है उनके प्रॉब्लम है।
हम्म। हम्म।
फॉर एग्जाम्पल है कि भाई किसके सबॉर्डिनेट है, उनका बेटा बीमार था, वो आए तो ये ये काम किया कि नहीं, खाली इतना पूछ लो कि भैया बेटे की तबीयत कैसे है, he will really feel great.
हम्म। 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 कि they are concerned.
नहीं, फिर वो बहुत करेगा, फिर वह सारा दिन वो शायद लेट बैठ करके भी वो करेगा।
Hmm. हम्म, एग्जैक्टली। हम्म। तो I think appreciate करना एक दूसरे को जॉब में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रह जाता है।
हाँ, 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 वो हम्म, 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 हम्म।
इवन घर में भी छोटी-छोटी चीज़ों में अगर हम
मतलब वो ना कि हमको लगता है कि उस पर क्या बोलने का, कोई ऐसा एक ये भी व्यक्तित्व होता है कि कईयों को अप्रिसिएशन पसंद नहीं है, वो अगर आपको पक्का मालूम पड़ जाए, वो कोई कहे ना नहीं, कोई बात नहीं, वो ऐसा नहीं, उसको पसंद है, परंतु काफी बार अगर किसके आप संपर्क में आओ ना, तब मालूम पड़ता है कि इस व्यक्ति को है ना इमोशंस पसंद नहीं है, वो फीलिंग वाला व्यक्ति नहीं है।
हम्म। हम्म, एग्जैक्टली, हाँ जी। हम्म, हम्म। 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 पसंद नहीं है, हाँ। हम्म।
अगर ऐसा पक्का हो जाए कुछ समय के बाद, फिर डिफरेंट इश्यू है कि भी वो प्रैक्टिकल व्यक्ति है, उसको इमोशंस नहीं चाहिए, तो फिर शायद अप्रिसिएशन की जरूरत नहीं है।
हम्म। ज़्यादा नहीं चाहिए। हम्म।
ये 95% को जरूरत है।
हम्म। और, अ, भाई जी एक क्वेश्चन मेरे, अ, mind में अभी एकदम आता है कि कई बार ना, अ, लोग जॉब में या कहीं बार घर पे भी ये सोचते हैं कि गुस्सा करना ज़रूरी है।
हम्म, हम्म,
ये एक जो स्टेटमेंट आती है दिमाग में, यार अगर गुस्सा नहीं करेंगे तो ये मानेंगे नहीं, बहुत प्यार से समझा लिया, ये तो समझते ही नहीं है।
हम्म।
तो क्या ये गुस्सा करना ज़रूरी है एज पार्ट ऑफ अ पर्सन?
नहीं, नहीं, ऐसे तो बिल्कुल जरूरी नहीं।
हम्म।
क्यों जरूरी नहीं? समझो सामने वाला गुस्सा करने से है, काम करता है, वो एक्चुअली नहीं करता है, वो खाली आपको दिखावा कर रहा है करने का, नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
और जब तक आप उनके सामने खड़े हैं तब तक ही वो करेगा।
हम्म।
और आज देखो तो दुनिया इतनी फास्ट है कि जिसमें जब तक सेल्फ मोटिवेशन नहीं है ना, आपकी ऑफिस में 3 लोग भी काम करते हो कुछ नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो आवश्यकता है वो सेल्फ मोटिवेशन की, और सेल्फ मोटिवेशन अलग तरीके से आता है, है ना।
सेल्फ मोटिवेशन के। हम्म।
थोड़ा उसमें बोले टाइम लग सकता है, परंतु से एग्जाम्पल आपका सबॉर्डिनेट है, वो चीजों को ठीक से जचा के नहीं रखता है, है ना, और आपको आया तुरंत गुस्सा करने के बदले उसको शांति से बोलो कि देखो तुमने ठीक से जचाई नहीं चीजें, तो क्या-क्या दिक्कत हो, एक लिस्ट बनाओ, उसी को टाइम दे दो कि भाई 10 मिनट में तुम पूरा लिस्ट बनाओ कि तुम ठीक से नहीं जचाते हो तो क्या-क्या दिक्कतें होती है।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
वो खुद लेके आएगा लिस्ट, और 10 मिनट में वो खुद सोचेगा कि भाई मुझे क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, उसको मैसेज तो मालूम है।
हम्म। हम्म।
और आपने गुस्सा किया, अंडरस्टैंड ऐसे हो तुम कभी सुधरने वाले, तुमको इतना भी नहीं आता है, तुमको मैं मेमो दे दूंगा, डिसमिस कर दूंगा ऐसा।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो क्या वो करेगा सही, लेकिन अंदर में डर के मारे करेगा।
हम्म।
वो अपने को डिफेंड भी करेगा कि मेरा बॉस ही अच्छा है, वो बुरा है, मेरा बॉस ही ऐसा है, मैं तो अच्छा ही हूँ, ना, मैं तो घर से थक के आया था इसलिए मैंने काम नहीं किया।
हम्म। हम्म। मैं अच्छा हूँ, हाँ। हम्म।
तो उसको है ना चेंज होने का अपने मौका नहीं दिया।
हम्म।
क्रोध से टेम्पररी काम करवा लिया, परंतु उसमें जो एक लॉन्ग टर्म परिवर्तन आए उसका मौका नहीं दिया।
इंटरनल चेंज नहीं हुआ वो।
हाँ, वो पहली वाली जो युक्ति बताई वो करेगा ना, फिर शायद लाए तो आप भी सुन लो, फिर उसको अप्रिशिएट, वेरी वेरी गुड, देखो आपने लिस्ट बनाया, नेक्स्ट टाइम में तुम थोड़ा सा बस ये ट्राई करना पहले से कि मुझे करना है, है ना, तो ये हो जाएगा।
हम्म। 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 सो आई थिंक वो आपने जो भी बताया था अली, इंट्रोस्पेक्शन, वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है कि अगर हम सेल्फ होमवर्क करें तो हमें पता लगता है कि हमें कहाँ कहाँ, अ, इश्यूज हैं या ड्रॉबैक्स हैं।
हम्म, हम्म, हाँ, इंट्रोस्पेक्शन। हम्म, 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 हम्म। और सबसे बड़ा तो कि भी हमें लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स लाने हैं, शॉर्ट टर्म नहीं लाने हैं, क्योंकि ना एक व्यक्ति आपके साथ लंबा काम करने वाला है।
रिजल्ट्स देखने हैं, एग्जैक्टली। हम्म, हम्म,
और ये भी समझना है कि जब कोई उमंग उत्साह से काम करता है ना, तो 10 गुना भी काम कर लेगा।
हम्म। और भाई जी अगर हम एक लास्ट जो मुझे चीज़ इसमें पूछनी थी, स्ट्रेस रिस्पॉन्स, अगर कोई सिचुएशन ऐसी आ जाती है जिसमें बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, उसमें टाइप ए और टाइप बी का अलग-अलग रिस्पॉन्स रहता है, तो क्या रिस्पॉन्स रहता है और क्या ये रिस्पॉन्स सही है या नहीं?
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। या डेफिनेटली। हम्म, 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 हम्म। पहले ये सही तो दोनों में नहीं है कि जैसे टाइप ए वाले में ना और उसकी हार्ट बीट बढ़ जाएगी, वो इम्पेशेंट होगा, जैसे भी एंगर का उसको इश्यू आ जाएगा, है ना, वो कंफ्यूज भी हो सकता है।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
हम्म। और टाइप बी में क्या होगा कि भी स्ट्रेस में ना वो और ज्यादा शायद लेजी होगा, वो सोचेगा हो जाएगा ठीक है, है ना, तो वो भी एक्चुअली नेगेटिव रिस्पॉन्स है उसका।
हम्म। हम्म।
या तो कभी तो उसको है ना वो प्रेशर में ले लेगा टाइप बी वाला, उल्टा दूसरों को ब्लेम करेगा कि देखो मैं तो अपने से कर ही रहा हूं, इनका एक्सपेक्टेशन ज्यादा है, ऐसा करके वो ब्लेम गेम में भी आ जाएगा।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और मोस्ट इम्पोर्टेंट टाइप बी का है ना कि वो प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं, They are disorganised, Organisation वो टाइम तो मैनेज ही नहीं करते।
अच्छा। hmm, hmm, hmm. मैनेज नहीं करते, हाँ जी।
हाँ हाँ, उनको नींद ज्यादा आती है, वो ना सेल्फ ग्रूमिंग पे भी शायद इतना ध्यान नहीं रखेंगे।
हम्म। अच्छा। अच्छा, हम्म।
तो ऐसे नहीं, बहुत सारे वीकनेसेस है टाइप बी के भी।
अच्छा, तो मेरे ख्याल से टाइप ए और टाइप बी में बीच का पाथ हमें चूज़ करना ज़रूरी है, ताकि हमें एंगर भी ना दिखाएं, हम ज़्यादा, हम ज़्यादा एंग्शियस भी ना हो, हमें स्ट्रेस भी नहीं होना है, अ, ना ही हमें रिलैक्स्ड होना है ज़्यादा और केयर फ्री नहीं होना है।
हम्म, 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 एंग्शियस भी ना हो। हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। नहीं, हाँ।
तो अचीव करना है लेकिन in a very patient way.
वे, हाँ, दोनों में अली काम आएगा, दोनों अगर use करेंगे उसको ठीक से कि कहाँ का मेरी वीकनेस है।
Ali is very important, है ना?
यानी जैसे टाइप बी वाले को एम्बिशियस बनना है, उसको अपने गोल सेट करने हैं, हायर गोल सेट करने हैं, फिर भले पेशेंटली काम करे परंतु काम जरूर करे।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और जैसे इसमें मैं भी कहूँगा कि टाइप बी वाला काम भी करेगा ना, टाइप ए नहीं बनेगा कभी भी, वो बीच में ही आएगा।
काम जरूर करें। हम्म, हम्म। हम्म।
और टाइप ए वाला रिलैक्स होने का भी ट्राई करेगा ना, वो बीच में ही आएगा।
तो बीच में ही आएगा, एग्जैक्टली।
हम्म।
तो हम बिल्कुल एक्सट्रीम नहीं जा सकते, लेकिन हाँ
हाँ, देखो चेंज भी पूरा नहीं होता है कभी भी, इट इज नॉट पॉसिबल कि व्यक्ति टोटली कहीं चेंज हो जाए, है ना।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए दोनों को सोचना है कि मुझे उसकी अच्छी क्वालिटीज को देखना है और कहीं ना कहीं आप बीच में आ जाएँगे।
हम्म। हम्म। Thank you so much, Dr. Girish.
Thanks.
I think it was a beautiful discussion on type A and type B.
Type B person, good.
Uh, और आई थिंक आगे हम और चर्चा करें, अगर हम टाइप सी और टाइप डी और टाइप ई की भी बात करें तो हमारे दर्शकों की बहुत, um, I think it, it is going to be very valuable for them to understand their own personality as well.
Definitely. Personalities, true, true.
Thank you so much.
Om Shanti.
Om Shanti.
Thanks.
तो दर्शकों, आज हमने बात करी टाइप ए और टाइप बी पर्सनालिटी के ऊपर थोड़ी डिटेल्स में, कि हमें एक्चुअली में ना तो टाइप ए बनना है ना टाइप बी, हमें बीच का पाथ चूज़ करना है। तो ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग कन्वर्सेशंस के लिए बने रहिए हमारे साथ। हम आगे भी चर्चा करेंगे और पर्सनालिटी टाइप्स के ऊपर। आप हमें लिख भी सकते हैं, आप हमें ईमेल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं हमारे डिस्प्लेड नंबर्स पे। Thank you. Omshanti.
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Zindgi Bane Aasaan, Brahmakumaris Godlywood Studio, Shantivan, Abu Road. Call 8094913487.